Hello friends, welcome to SONISVISION। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि investors को आपको अपना आइडिया कैसे पिच करना है, किन चीज़ों की तैयारी आपको करनी है इन्वेस्टर को पिच करने से पहले। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से देख के जाना। देखो फ्रेंड्स, जब आपका आइडिया है ना बहुत इनिशियल स्टेजेस के अंदर होता है, कोई रेवेन्यू जनरेशन नहीं है, सिर्फ आपके पास आइडिया है और थोड़ा बहुत ही आपने उसके ऊपर वर्क करा है, तब फंड रेस करना सबसे मुश्किल काम होता है। It is easier to raise 1000 crore at some valuation than to raise 5 crore at initial stage. मतलब 1000 करोड़ रुपए रेस करना बहुत आसान है जब आपका आइडिया वर्क कर रहा हो, रेवेन्यू जनरेट हो रहा हो, कंपनी अच्छे से चल रही हो। बट जब आइडिया स्टेज होता है ना, उसके ऊपर 5 करोड़ रेस करना बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो आइडिया स्टेज के ऊपर सबसे ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ती है, फोकस रखना पड़ता है और सबसे ज़्यादा रिजेक्शन आपको आइडिया स्टेज के ऊपर ही मिलेंगे। तो इसलिए ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड स्टेज होता है जब आप investors को पिच करते हो। तो इन्वेस्टर को पिच करते समय किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो मैं आपको आज बताऊंगा। सबसे पहली चीज़, गेटअप वेल। देखो, अगर आप अच्छे से तैयार नहीं हो ना, बिल्कुल प्रोफेशनल नहीं लग रहे हो, फॉर्मल्स के अंदर नहीं हो और अच्छे से आपने अपने आप को कैरी नहीं करा, तो इन्वेस्टर का जो फर्स्ट इंप्रेशन जाएगा ना वो बिल्कुल ख़राब जाएगा आपके ऊपर। पिच तो बात की बात है, Business Idea तो बात की बात है, सबसे पहले इन्वेस्टर आपकी शक्ल देखता है, आपको देखता है, आपकी पर्सनैलिटी को देखता है, तो आपको उसके ऊपर बहुत अच्छे से वर्क करना पड़ेगा अगर आपको इन्वेस्टर से पैसा उठाना है तो। दूसरी चीज़, do a lot of practice before pitching. At least 100 times आप पिच करके देखो अपना आइडिया को किसी और को, क्योंकि देखिए investors है ना बहुत सारे सवाल पूछते हैं और जब हम investors के सामने जाते हैं तो कई बार हम नर्वस हो जाते हैं क्योंकि पहले ऐसा काम करा नहीं है। इसलिए एटलीस्ट 100 बार अपने पिच को तैयार करो, 100 बार किसी के सामने पिच करो, जिससे जब आप इन्वेस्टर के सामने जाओ ना तो बहुत ईजिली आप पिच कर पाओ और अपनी बातों को रख पाओ। तीसरी चीज़, have a clear vision. Vision रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि क्या होगा, इन्वेस्टर बहुत सारी नेगेटिव बातें आपसे करेगा। आप बोलोगे हाँ ठीक है, हाँ सर ऐसा हो सकता था सर, हाँ सर ये तो मैंने देखा ही नहीं। ये इन्वेस्टर को नहीं चाहिए। इससे आता है लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। आपको रखना है क्लियर विजन। जैसे ही वो कुछ पॉइंट रेस करे आप अपना विजन क्लियरली दिखा दो उसको, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद चौथी चीज़, don't say you have no competition. ये सबसे ख़राब चीज़ होती है। जैसे ही आप इन्वेस्टर को बोलोगे वो आपकी पिच उठा के बाहर फेंक देगा, वो देखेगा भी आगे उसके। आपको बताना है कि जी हाँ कंपटीशन एग्जिस्ट करता है, बट मेरा कंपटीशन इम्परफेक्ट है, मार्केट ने वैक्यूम क्रिएट कर दिया है, उस वैक्यूम में हम घुसेंगे और हमारा प्रोडक्ट लेकर आएंगे। जैसे पॉलिसी बाजार, अब पॉलिसी बाजार को नई चीज़ सुना लेकर आया, पॉलिसी तो कर रहे हैं, बट उन्होंने वैक्यूम का देखा, जो एजेंट्स होते थे ना वो कुछ भी बता के कुछ भी बोल के पॉलिसी बेचने में लगे रहते थे।
उसका उन्होंने लूप होल निकाला और राइट पॉलिसी होल्डर को राइट पॉलिसी से कनेक्ट करवाया। तो ये मार्केट का वैक्यूम था, आपको दिखाना पड़ेगा ये मेरे कंपटीशन है, ये वो गलत काम कर रहे हैं और ये वैक्यूम मैं फुल कर रहा हूँ मार्केट के अंदर। पांचवी चीज, don't show a product, show a investment plan. सही चीज बताई मैंने। इन्वेस्टर को ना आपके प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है, ज़्यादा डीप में मत लेके जाओ एंजल इन्वेस्टर को। उनको मतलब है मेरा रिटर्न कैसे निकलेगा, उनको इन्वेस्टमेंट प्लान दिखाओ, पिच दिखाओ, वो चीज़ समझाओ कि सर आपको ऐसे इन्वेस्ट करना है, ऐसे जाके आपका पैसा पूरा बाहर निकलेगा। जब आप एक करोड़ डाल रहे हो ना, ये दस सालों के अंदर आपका एक करोड़ सौ करोड़ बनेगा। ये चीज़ दिखाओ एंजल इन्वेस्टर को, इस पर उसको बिलीव दिलाओ, डेफिनेटली वो आपके स्टार्टअप में पैसा इन्वेस्ट करेंगे। सिक्स चीज, pitch the deal not the business. देखो आप इन्वेस्टर को डील दिखाओ। डील क्या है कि आप मेरे दस परसेंट कंपनी के स्टेक एक करोड़ रुपए में ले लो और ये स्टेक आने वाले टाइम के अंदर सौ करोड़ के हो जाएंगे। ये आपको डील दिखानी पड़ेगी। वो आपके बिजनेस में इंटरेस्टेड नहीं है ज़्यादा, वो उस डील के अंदर इंटरेस्टेड है। तो सारा फोकस उस डील के ऊपर रखना, क्या क्या बेस्ट इक्विटी उनको ऑफर कर सकते हो और कौन सी प्राइस के अंदर कर सकते हो। सेवन चीज, नेवर पिच डायरेक्टली। क्या होता है, हम लोगों को जब इन्वेस्टर मिलता है लिंक्डइन के ऊपर, इवेंट्स के अंदर या कहीं के नेटवर्क से, हम क्या करते हैं, डायरेक्टली पिच करने बैठ जाते हैं। नहीं, उनको अपने आइडिया के बारे में थोड़ा हिंट दो, फिर उनसे उनकी ईमेल आईडी मांगो। इससे देखो जितना आप ईमेल के ऊपर वर्क करोगे ना, हर चीज़ रिटर्न के अंदर भेजोगे, अच्छे से एक प्रोफेशनल ईमेल भेजोगे, उतना इन्वेस्टर को लगेगा कि आप प्रोफेशनल हो, प्रोफेशनलिज्म को फॉलो करते हो, और ये चीज़ investors को बहुत पसंद आती है। इसलिए हमेशा investors का पर्सनल ईमेल आईडी मांगो, कहो कि हम सारे डिटेल्स आपको वहां पे शेयर करेंगे। एट चीज़, try to build the trust. देखो अगर आपको इन्वेस्टर से पैसा उठाना है ना, आपको अपना एक करेक्टर बिल्ड करना पड़ेगा इन्वेस्टर के सामने, दिखाना पड़ेगा कि आप बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग हो, टैलेंटेड हो, प्रोफेशनलिज्म को फॉलो करते हो। इसके लिए सोशल मीडिया प्रोफाइल को अच्छे से बनाओ। वहाँ पे ऐसा नहीं कि आप सोशल मीडिया के ऊपर जोक्स को पोस्ट कर रहे हो, आपने फालतू के पेजेस को फॉलो कर रखा हो। आपको दिखाना पड़ेगा कि आपका करेक्टर बहुत स्ट्रांग है, आप बहुत प्रोफेशनल हो अपने लाइफ को लेके, अपने बिजनेस को लेके, और आप लाइफ में बहुत एम्बिशियस हो। ये चीज़ आपने investors को दिखाई ना, तो डेफिनेटली इन्वेस्टर आपके बिजनेस में इन्वेस्ट करेगा ही करेगा। नाइन चीज़, हमेशा विजिटिंग कार्ड्स को कैरी करो। देखो क्या होता है, विजिटिंग कार्ड पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये के बीच में आ जाते हैं अच्छे आज के टाइम में। आप किसी इन्वेस्टर से मिल रहे हो तो उसको अपना विजिटिंग कार्ड दो कि सर ये मेरी कंपनी का नाम है, मैं इसका फाउंडर एंड सीईओ। इससे काफ़ी अच्छा इंप्रेशन पड़ता है इन्वेस्टर के सामने। तो ये भी काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जो investors देखते हैं कि कितने आप प्रोफेशनल हो, कैसे आप खुद को कैरी कर रहे हो, किन किन चीज़ों को आपने प्रोफेशनलिज्म के लिए अपनाया हुआ है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। अब मैं आपको कुछ companies के एग्जाम्पल देने वाला हूँ। देखिए जैसे कि 2006 के अंदर जस्ट डायल के अंदर इन्वेस्टमेंट करा गया था और जो डील हुई थी ना, वो डील हुई थी 50 करोड़ की। और 2014 के अंदर जिस इन्वेस्टर ने 50 करोड़ इन्वेस्ट करे थे उसको 30 टाइम्स रिटर्न मिला और आज उनके स्टेक्स की वैल्यू 1500 करोड़ है। मतलब आप देख सकते हो 50 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करा और 8 से 9 सालों के अंदर 1500 करोड़। तो बहुत अच्छी डील जस्ट डायल ने दी अपने investors को। रेड बस, इसका नाम तो आपने सुना ही होगा इस कंपनी का, काफ़ी अच्छी कंपनी थी। 2007 के अंदर angel investors ने इसके अंदर 1 मिलियन डॉलर डाले थे और 2013 के अंदर investors को 25% रिटर्न मिला। मतलब जो 1 मिलियन डॉलर डाले थे वो हो गए 25 मिलियन डॉलर। तो आपको ये चीज़ investors को दिखानी पड़ेगी कि कितने मल्टीपल टाइम्स आप उनको रिटर्न दे सकते हो। अगर एंजल इन्वेस्टर को आपने ये चीज़ दिखा दी कि पैसा डालने के बाद आपको 20 से 30% का रिटर्न मिलेगा आने वाले टाइम के अंदर, तो डेफिनेटली हर एंजल इन्वेस्टर आपके स्टार्टअप और Business Idea में पैसा लगाना चाहेगा, क्योंकि हर इन्वेस्टर को सिर्फ रिटर्न से मतलब है। ये चीज़ मैंने 10 बार रिपीट कर दी इस एंजल इन्वेस्टमेंट सीरीज के अंदर कि इन्वेस्टर को सिर्फ अपने रिटर्न से मतलब होता है। सोसाइटी का कितना भला हो रहा है, वो कितनी चैरिटी कर रहा है, उनसे कोई मतलब नहीं होता। प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ बिल्कुल, उनका मतलब होता है उनके रिटर्न से, ना कि आपके बिजनेस से, कि उनको 1 करोड़ डालने के बाद 10 करोड़ का रिटर्न कितने टाइम में मिलेगा। तो ये चीज़ आपको एंजल इन्वेस्टर को दिखानी पड़ती है जब आपका बिजनेस सिर्फ एक आइडिया होता है और आइडिएशन स्टेज के ऊपर होता है, जिससे आपके बिजनेस को फंडिंग मिले और आपका बिजनेस तेजी से ग्रो। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज इस वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि जैसे ही हम ऐसे काम की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आए आप लोगों को तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, हम लोगों को इतना प्यार एंड सपोर्ट दिया, उसके लिए धन्यवाद।